सब्सक्राइब करना चाहिए लड़कियों को तो जो 85-90 प्लस है सब को करना चाहिए और नॉर्मलाइजेशन का फायदा भी लोगों को मिल सकता है मैं यूपी का 41,500 दिया हूं सलाप परवाही और कट आफ के चकर में रिवीव लिजे गर्स हमारी चोटी बैने हैं यहां बात करने के लिए रिवीव लेने के और यह लोग हैं बात करने के लिए इन से दिखा आप और को पता ही एक अपने एक एड़ियों में जो है एक निखाला जाए लड़की लड़की कि बात कर लेते हैं किते कोसं पर रनिंग कर रहे हैं देखिए हमारे पास जो ऑबीशी कंडिडेट है लगवन 95 पलस है प्लस है रनिंग कर रहे हैं जी और अन्रीजर की बात करे कि यहां पर जैसे कुछ ऐसे बात करें कि कुछ लड़के यह हैं कि थोड़ा उनका कम नंबर भी है तो तभी हो तयारी करना है ठीक है लेकिन वह बता नहीं रहें किसी को और मुझे ऐसा मैसुस कर रहे हैं कि लोग बताते हैं दो चार कोर्शन बढ़ा के बताते हैं बिल्कुल कि उनको ऐसा लगए कि हम बेज़ती फिलना हो यार कि मेरा कम है अगला बंदा खाएगा मेरा तो पांच है मैंने गया था मुझे तो कई सारे सब्स्राइबर मिले थे मेरे लोग मिले थे लेकिन सब 92-98 के आस लेकि लिए लेकि आप लोग चेक कर लीजिए गा सब्सक्राइब खुज किलियर हो जाएं कौन कितने पानी में ठीक है बहुत आइए रिवीव स्टाट करते हैं कितने पूलिस मेरे एक सब्सक्राइब हां अच्छा सिप्ट था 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 थीजिए बताईए थेज़ चौवीस यह जैसे माली जी अगर तेशोबीस पचीज वाले अगर सो कोसंट किये हैं एक एवरेज लेना हो मतलब कम ज्यादा बच्चे कि अगर माली जी वहीं में अगर आप 30-30 हैं तो प्रॉस में बताईए जैसे हैं कि मतलब हमें तो मतलब जैसे पूरा पेपर देखे हैं तो किसी में असान कर दिया है तो उसमें हिंदी में बढ़ा दिया है तो मैं से माली मैस रिजनिंग क्या है तो लगभाद सब में वहीं थी उससे कुछ फायदा हुए है दुचार कोसान ने जरूर पता चल जाता है तब लगवाले कितने कोसन आसपास एक सोचाओश सही है अब कर दो लगवाले कि अपनी यू आर अचार गूगल फार था आपके जानने में आसपास में जो लड़कियां है किसे को से उनका सही है नाइंटी से हंड़ेट के बीच और रहनिकर नहीं हो लो एक बस लड़की को मैं जानती हूँ जिसका 115 है बस और किसी का उतना उतना अब दूब कि वंडे में लगी रहे कि वंडे मतलब की यह नहीं है कि जाम वेपार आया पुश्के लिए नहीं पड़ी थी मैं उपकी के लिए सिर्फ हिंदी पड़ी थी बस अच्छा उसके पर तईयारी किसी किसी सीजिए मेरी से सीजिए लोग अगर देती ती अच्छा अच्छा नहीं बताना चाते कि हो जाए कि सेलेक्सन लेने कवा लोग ठीक कोई बात नहीं क्लारीफाई कर दे रहा है वेडियो में तो आप क्या ही बचा तो बताई दू फिर मैं नहीं एकली मेरा काम है ना कोई चीज ना अन्फिल्टर्ड होके लोग तक पहुचे नहीं व अत्य चुश्यँज हो गया है कि मतलब जिसका 112 प्लस है उसके अर्टेशाम निकले हुए है कोई अच्छा मैंने पर नहीं भाई या मेरे बढ़े थे मैं भड़े थे यह नहीं पता शर वह नहीं पता सर मैं भरी नहीं थी जूट नहीं आज जैसे माले जोग्ल पर आइसा का पटाव बताई जाती है आपको क्या लगता है किते पर सही होता है इसार मुझे इतना पता निवस्में पेपर दिए वस्में ने पड़ी तोड़ा पड़े थे और मैं सारा मेरे भाईया गोगल फार्म भर दिया थे जाना है जाए चौबी सुमिटर आप लोगो रनींग करनी ह अगर 85 से प्लस तो रनिंग करें कोई पता नहीं है कि क्या हो सकता क्या हो सकता क्यों कि सीकंडर मेरे और लिश्ट भी लग सकते हैं पर दो दो नहीं होती है जब तैयारी नहीं होती है जब इस टेमना फर बना नहीं रहता है तो अकसर बच्चे जो है घर जाते हैं बना आज सब्सक्राइब कर नमर करना लास्ट में जब आजाए काटाब का इंटजार करते कटाव से बाहर और नौकरी हां यहां जब कटाप आजाएगी दस दिन में बोल देगा रणिंग है तो अब वही एक कहावत है ना कि मुझ से ने माला खीच लेना बस वही है आपको मैं लगाया कि लोग खालो अमेने खीच लिया यहीं लल्चा के चला गया या आप जो है कियो हाथ रगड़ते रहा जाएंग जो है कुछ नहीं मिलेगा आपको आप समय से जग जाई कहने का उद्देश है कल के परसाने सच्छा है आज कर लीजिए कर लीजिए अमेरे कहने मतलों कि आज मेहनत किये रहेंगे तो जाएसी बात है कि आपका नुपसान नहीं जाएगा और रिस्पांस आपका बेतर होगा तो हमको लगता हूँ परस्ताना पड़ेगा कि साध में दोड़ी होती पहले कास में दोड़ा होता तो साध में आज यहां नहोकर मैं यहां नोकरी करता होता है कोई भी रहें कोई भी गल्स आज त्यारी कर रही है ठीक हैLCindi आप इतना सालों की मेंद स्भास स्यक अप्ना में इभार कर रही हैं तो कम तर्सकिम्हें हम यह चैंति जिस दिन इंतिजार कर रहे हो कटाब का उस उस से पहरें दुशिशारी कर लो हो सके कटाब में तो बहतर नहीं हुआ तो नहीं करते हैं कि something is better than nothing मेरा नाम विवा जतुरवेधी है मेरा थेज की सेकेंड सेफ्ट को था मैंने 137 कोश्चन अटिम्ट कीए थे 36 मेरे गलत थे 101 सही था कटने के बाद 92 हुआ था आट अक्टूबर से अच्छा आपका 92 है अब दब्ली को से नगिया नगिया करना चाहिए लड़कियों को तो 85 90 प्लस है सब को दोगा चाहिए क्योंकि लड़किया मैक्सिमम जो फीजिकल में ही फेल होती है वह रणिग नहीं कर पाती है दिल्ली पुलिस के बहुत बड़ा उधरन है कि उसमें सो लटकी गुरूप दोड़ाया गया था उसमें आठ नो लटकीया तो मैं ग्राउंट पे गया था मेरा काम है लोगों जाकि बच्चों से मिलना देखना कैसे क्या चल आए भी ग्राउंट पे गया था तो महां 10 में से 9 10 से 11 माइक्सिम 15 लड़किया सो में से पास होती थी वाकि आखनी पहुष्टे पहुष्टे गिल जाती थी या बैठ जाती थी ऐसे दोड़ नहीं पार मदलब जो पकड़ लेता है न उससे परीदिक्कते होती थी अच्छा की बताईए गूगल फरा था था आपने नहीं अच सब लोग एक जैसे नहीं होते सब की स्टैमिना सेम नहीं होती मुझे खुदी जब मैं ग्राउंड में आई थी तीन-चार राउंड लगाती थी मैं हाफने लगती थी में रुख जाती थी नहीं चल पाती थी पैसीन पेन होता है पैर भारी हो जाण कभी थाई में पेन होने लगता है सास रुख जाती है तो उसके लिए आपको प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा कि आप पहले आप टाइम मत देखिए कहां 14 मिनट में मैं पहले दीन करणू आपको पहले 8 round नहीं जैसा ground हो आपका, जैसे हमारा ground, 330 मीटर का है, मैं मान के चलती हूँ 300 ही है, पहले आप अपना इस time नहीं अपना आपके 8 round का, कि हाँ हम उतना कर ले रहें, पी time अपने अपने अपनी आपका, अब का चलता है, कर जाए जो भी है आपका round, ठीक है. सब्सक्राइब करें अपना जो है जैसे सुरुवात में कर रहा है तो हम कर रहा है कि ठीक है दौड नहीं पा रहा है भारी शरीर है अब टहल ये ठीक है क्यों टहल के चक्कर लगाईए एक अग डेड़ किलो मेटर दो किलो मेटर आप चलिए धीरे-दे करते करते आपका जो है जब बाड़ी खुलने लगेगे तो आपके अंदर से एक आत्म विश्वास जगेगा और फिर वो बोलेगा कि अरे थोड़ा से चलो थोड़ा दो कब तक कैसे चलो तो वह व्यक्ति क्या करता दो ना स्टार्ट करता है दीरे-दीरे-दीरे बनाने लगता है हम कह रहा है ठीक गरता दो थैगरे दोड़ा है यह सबसे बैस तरीका आप जो है पहले शेव उठाएए कितने लोग देखते हों कि रनींगर आते हैं कान में एयरफोन लगा लेते है और लगाने के दौर आन वह भूल जाते हैं कि मैं तेद दपायर में जो है सेन पीन हो गड़ गया और जज प्रसों की डेट में जब आपने टाइमिंग फिक्स किया था उस दिन की में आप राउंड मैंने पुरा कम्टीट किया था पहले मैं नहीं कर पाती थी अब मैं आट राउंड कर लेती हूं अब लगातार कांट्यूने थाइगा थोड़िये का नहीं और जो लेती हैं आप मदब फिटे भी रहेंगे आपके साथ आपके साथ जो वहने हैं उनको मोटिवेट करिए आप ग्राउंड को लेके जाएगे रनिंग करने जाएंगा क्योंकि कल के पर सब्सक्राइब अच्छा अब तक मेरा सिफ्ट जो है और अब तक मेरा सिफ्ट जो है फर्स्ट इसके पहले को एक जाम दी हैं जी मैं यूपी का एक तालीस अजार पांसो दिया हूं वही है थोड़ा सा लापरवाही और कटाफ के चक्कर में लापरवाही का मतलब यह हुआ सर कि मैं उस समय और तयारी कर रहा है सोच रहा था कि इससे बेटर कुछ कर्मैन रनिंग नहीं किया एक तालीस हजार पांसो फिर उसके बाद मेरा उसके बैक पे एक साथ हजार कुछ बैके आपकी बार जो एक तेरा कुश्चन है और तो इसकल के लिए इस लिए आल्रेड़ी मैं पर्याग राज की सबसे फेमत फिश्कल अकेडमी बीके टेक को किया और बहुत अच्छा रिस्पांस है मेरा टाइमिंग के अंदर भी आ जाता साड़े तेस मिनट अपकी बार सर ने टेस्ट लिए तेस मिनट में आगया इस बार इस बार इनके फिश्कल फॉर्दी पक्षी है पहले आपको बधाई हो और वर्दी म अभी आपको डाउट होड़ना चेक कर सकते हैं सब्सक्राइब कोई डाउट होता है संका समधान होता है कमेंड बाक्स आपका है चैनल आपका है एक नहीं दस कमेंड करिए बिल्कुल रिप्लाई किया जाएगा चलिए अपना ध्यां रखिएगा सबस्त रहिए मर्स रहिए जय हिन जय भारत